लोकेशन हेलो गाइज वेलकम बैक टू दन्यू वीडियो दो अक्तूबर से नई वाला सीजन स्टार्ट हो रहा है तो मैंने सुचा तभी से रैंक पुश करना स्टार्ट करूँगा एकदाम चाह चाह गंटे हर दिन यूटिलाइस करेंगे देखते हैं सबके पास बराबरी मौका रहता है अब पहले के टाइम पैसे रहता है तक यार एक आइडी से मुल्टिपल लोग खेल लेते थे लेकिन अब 6 घंटे की लिमिट लग चुके और यह लिमिट मेरे हिसाब से हटने तो नहीं वाली है तो मज़ा आएगा 2 अक्तूबर के बाद फिलाल चार दीने तो मैंने सूचा जो है तब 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 थोड़ा सा एक तो मैं रश गेम प्ले रिकोड़ करते हैं कुछ तो यह है हमारा रश गेम प्ले जहां पर इस वाले होट्डोप पर उविसली उतर नहीं है यार इस वाले हो जब एक बार आप इस होट्रोप से जह है आउट हो जाते हो ना जल्दी मेर जाते हो तो इसके बाद जो है बाकी के जो मैप पे किले हैं वो थोड़े से मुश्किल से मिलते हैं यार क्योंकि ढूंड-ढूंड के मानने पड़ते हैं जिलकि इसको बावज़ुद भी कितने ब चलो इन दोनों को फिनिश भी करते हैं थोड़े सा टाइम मिलिया था मैंने क्योंकि उसका एक बंदा शायद शॉटगन यूज़ कर रहा था ऐसा मेरे को लगा इसलिए मैं ने सोचागी यार एक काम करते हैं साथ में जाएंगे फिलाल उपर एक बंदा आया और जैसे नीचे गुदा बंदा गदम कैर हमने वहां से गाड़े उठाई और बिल्कु भी टाइम विश्ट नी किया क्योंकि रश करना था तो वहां से इस वाली गाड़ी में हाला कि इसकी स्पीड स्लो है बट अच्छी है ये गाड़ी इसके बाद जो है सीधा अपाटमे ये बंदा पता ने किस बंदे के लिए टीपेपी ले रहा था इस जगा बे बट मैंने से निप्टा दिया अब उस बंदे की बारिया जिसके लिए टीपेपी ले रहा था और यहां पे प्यार आसा बंद वी टू तो गाइस इसके बारे में जरूर कमेंट में लिए आपको कैसा लगाएए वहां पे जो है थोड़ा सा फस गया था इसलिए रश करना ज़रूरी था जल्दी से एक बंदी को पर रश किया फिर जो दूसर बंद आया उसको भी निप् अब जो डीबियस है यार डीबियस से बहुत बचके रहना पड़ता है मेरे टीमेट अभी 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 डीबियस ही फिनिश हुआ है और ये बंदा बहुत डेंजरस था बाई बट एड देंट इस बंदे को पर निप्टाई दिया सीधा आये जा रहा था पाई वो आये जा रहा था अगदम घुसे जा रहा था और फाइनली मेरे टीमेट तो फिनिश हो गया बट अब मैं आकेला बचा था तो ज्यादा था त अब वो बंदे मल्टिबल साउंड जा रहे थे मेरे को और फुट भी मल्टिबल थे अब यहाँ पर देखो जरा क्या सीन होता है इस जगह पे यार चाहता था मैं पीची के साइड से कूट सकता था बट मेरे को नहीं पता था कि वो बंदे दुबारा मॉली फैंक देगा और उस बंदे ने वैसा ही किया जो गलती मैंने लाश्ट वाले मैच में करी थी उस गलती को इस वाले मैच में रिपीट नहीं करने वाला मैं वापन मैं थोड़ असा जो है उन बंदों को लाइटली ले गया था लेकिन इस पार चिकन निकालेंगे गाइस वो भी एकदम तकड़े तरीके से बस देखो जरा और जो भी बोलो यार इस गन का जो साइट है वो जो आइरन साइट है वो बहुत ही अच्छी में को लगती है मैंने सोचा है उपर यार बीम मार के बंदे को जो नौक कर दूँगा भट हुआ नहीं अचा है तो बहार एक बंदा था इसे निप्टाया फिर एक और बंदा आता है और यह भाई साब भी गए तो यहां पर भी आसपस बंदे निपट चुके थे फिर हमने तोड़ा डूंडा तो जगा खाली होई थी सो हमने गाड़ी उठाई और सीधा वहां से निकलके इस जगा पर आ गए क्योंकि इस जगा अब इन में से एक को निप्टा दिया था लेकिन बागी के बंदे टीम इनके थे यहां पर तो इसको निप्टा दिया और मेरे साब से फिनिश हो गया था तो यह दो ही बंदे थे बट जब हम यह से गुज़र रहे थे तो मेबी कुछ और बंदे यहां पर आए अपने टीम लेगे अब जड़ा इनको भी निप्टा लेते हैं गाड़ी तो हमारे पास है सीधा जो है मूपे जाना है अभी तक एक ही बंदा दिखा है हो सकता है वह ज़्यादा बंदे हो और बचारा यह भी गया इसको फिनिश की हमने यह एक ही था उसके बाद एक गाड़ी दिखती है यह भी फ्री का खिल था अपना बिलकुल और वैसे आपको में एक टिप देता हूँ अगर आप अखेले कुछ इस परकार की सिच्विशन में फस जाना तो सबसे बेस्ट चीज यह होती है कि आप वहाँ पे बहुत ज़्यादा डिस अडवांटेज में हो गाड़ी से उतर जाओ और फाइट लेलो फाइट में आपके यहां पर एक प्यारा सा बन्वी टूकिया है फिर बाहर कुछ बंदे की फूट आते है अब जिनके फूट आय थे वो तो बिल्डिंग के अंदर चले गया है लेकिन बाहर एक किल मिल गया था और फाइनली जिसके फूट आये थे उसको भी निप्टा दिया और बाहर वाला फिरीक अकिल भी मिल गया थे मिरको एक वह बिचारा ओपन नहीं आ रहा था कहरा हमने यहां से बिल्कुल गाड़ी भगाई सीधा इस जगहा पे आते है अब इतर किसमत इतनी खराब रही मेरी बहुत जादा खराबरी वह बंदा बाड़ी से चलते चलते स्प्रे में गिरा देता है और गिराया के वाई जैसे हमने आप स्मोक किया पूरी की पूरी टीम जो रश कर जाते है स्वेम इसी जगह पे अब एक चांस ता बचने का कि अगर वह रश ना करते अब यहां इतनी बसड मचीना तो तुरंत आयम है पैराशूट लगा के और इधर अल्यठी बंदा था तो पहले इसको निप्टाते है अब में भी इसका साथ ही यहां पर हो सकता है तो मिले को चेक करना पड़ेगा और भाई लिट्रिली इसका साथ ही था यहां पर दोनों को वन वी टू कर दिया बहुत प्यारा इज़ी और अब यहां से चिप चाप निकलते हैं यह गाड़ी थी आपर आगे जाके बगी चेंज करें इमने और फिर टावर से फायर रहता है पहले भी डॉप लूट ते इस ट्रिपर स्टोरी दो नहीं लेकिन इस घर से जो है फायर आया था अब यहां पर पहले तो स्मोक कर दिया हमने क्योंकि कुछ उंदुन ने भी कर दिया कुछ हमने कर दिये और अगर हम इंह नहीं दिखेगा तो तुम्हें भी नहीं दिखागा इस बंदे को जो यह डिप्ट की तरफ गया था इक्जाक्टली इसके पीछे और फाइनली ये भी गया मेरे इसाब से मैं इस बंदे को जो दूसरी बार मार रहा हूँ उसके बाद हमने बग्गी गुमाई और गुमाते गुमाते जो है धीमीड को कुछ बंदे स्पोट हुए तो यहां पर इन बंदों के साथ थोड़ी से लंबी फाइट चलती है थोड़ा ये भी डैमेज करते हैं अब डैमेज किया तो यार मैं थोड़ा सा सबसे पहले हील लगाता हूँ हील लगाता ही सबसे पहले एक बंदा इनका नौक करना था में जो कि थोड़ा सा हाड था बट क्या ही इसको हैड लगे सो वहां से सीधा निकले हम थोड़ा सा इनने वापस जाते जाते डैमेज कर दे था क्योंकि वह भी जो है अच्छी कासी टीम तियार और इतना ओपन से आएंगे तो कहीं नहीं डैमेज तो हो गई अलाकि मेरे टीमेड को अनो चाहिए है मेरे को फाल त आते इन के घर के उपर तीन नोक करने के बाद यहां पर जो कुछ और बंदी आ जाते हैं समोक डालके हम लूट ही रहे थे यह भी गया लेकिन अब बारी थी यहां से निकलने की और यह नाम वाले बंदी को तो मैं पता नहीं कितनी वार मार चुका है यार समझ नहीं आ रहा रहा है कुछ और बंदे बचे थे और जैसे हम इस जगह पर पहुंचे फायरिंग वई हमने गाड़ी रोकी और सीधा इस घर पर पुश कर जाते हैं हम कभी कभी किसमत इतनी ओपोजिट रहते हैं आपके साथ चिकें डिनर एक तम थाली में था लेकिन सीधा डीबियस और यहीं पर किल करता हैं